नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार, आप देख रहे हैं Bharat Live. बता दें कि Bihar की सियासत में गहमा-गहमी मची है, तमाम राज्यों में चुनाव होने वाले हैं, लेकिन उसको इसके इतर जो है एक और चीज़ों को लेके लगातार सरगर्मी बढ़ी हुई है। वो ये बताया जा रहा है कि उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी रालोसपा का विलय जो है वो जेडीयू में हो सकता है। हालांकि रालोसपा इसे इनकार कर रही है। हम बता दें कि आज तीन मार्च है और ठीक आठ साल पहले जो है रालोसपा का गठन हुआ था, उपेंद्र कुशवाहा ने गठन किया था। आज जो है नौवां स्थापना दिवस मनाया जा रहा है। तो उपेंद्र कुशवाहा आज जो है चुप्पी तोड़ने वाले हैं। तो पिछला रिश्ता नीतीश कुमार के साथ क्या रहा, जेडीयू के साथ क्या रहा और आगे क्या रणनीति हो सकती है उपेंद्र कुशवाहा पर, इस पर जो है विस्तार से हम चर्चा करेंगे बाबा के साथ। बाबा, उपेंद्र कुशवाहा के बारे में कहा जा रहा है कि उनकी पार्टी का जो विलय होगा, तो क्या है पूरा राजनीतिक परिदृश्य भी?
हिमांशु, सबसे पहले तो हम उपेंद्र कुशवाहा को उनकी जीवटता और इन आठ सालों में उनका जो सफ़र रहा है, आज स्थापना दिवस पर उनको बधाई ज़रूर देना चाहेंगे, क्योंकि Bihar की राजनीति में और जिस तरह से छोटे-छोटे दलों का लोकतंत्र में पदार्पण हुआ और जिस तरह से उन लोगों ने अपने आप को स्थापित किया, ये लोकतंत्र के मजबूती के लिए, और लोकतंत्र है इस देश में, मजबूत लोकतंत्र है, इस बात का कहीं ना कहीं प्रमाण देता है। बात तो उपेंद्र कुशवाहा की जब करें तो उपेंद्र कुशवाहा की बात करने से पहले आपको जाना पड़ेगा थोड़ा सा पीछे। लालू प्रसाद से होते हुए आपको आना पड़ेगा नीतीश कुमार तक, और नीतीश कुमार से होते हुए जाना पड़ेगा फिर कांग्रेस के तरफ। उपेंद्र कुशवाहा का संबंध कांग्रेस से भी रहा है, उपेंद्र कुशवाहा का संबंध लालू प्रसाद से भी रहा है, उपेंद्र कुशवाहा का संबंध बीजेपी से भी रहा है और उपेंद्र कुशवाहा का संबंध नीतीश कुमार से भी रहा है। उनकी राजनीतिक शुरुआत और समता पार्टी, नीतीश कुमार का भरोसा और लालू प्रसाद का लवकुश समीकरण पर नीतीश कुमार को आगे बढ़ने का नसीहत, ये सारी बातें जिस तरह से आपने देखा होगा, अब तो नहीं होता है, पहले सेलुलाइड वाली पिक्चर्स जो हुआ करती थी उसमें इस तरह का चक्का हुआ करता था और वो चक्का ऐसे ऐसे चलता था और फिल्म जो है
आगे बढ़ते
आगे बढ़ती चली जाती थी। बिल्कुल उसी तरह से है Bihar की राजनीति। और Bihar की राजनीति में जो नए छत्रप हैं जो आंदोलन से निकल करके आए हैं, नब्बे प्रतिशत Bihar की राजनीति में वही लोग हैं। एक बार फिर से जब चर्चा 2020 के चुनाव की तरफ जाते हैं हम, उसके परिणाम की तरफ जाते हैं, चुनाव प्रचार की तरफ हम देखते हैं, तो नीतीश कुमार और उपेंद्र कुशवाहा के बीच की दोस्ती और दुश्मनी दोनों सामने नजर आती है। 2019 के चुनाव में नीतीश कुमार के चलते ही उपेंद्र कुशवाहा एनडीए से महागठबंधन की तरफ शिफ्ट हुए थे। कुछ ऐसी बातें थी जो वो नहीं करना चाहते थे। हमने आपको चर्चा के दौरान बताया भी था कि ये ज़रूरी नहीं है कि किसी का अपमान करके, बेइज्जत करके ही घर से निकालिए।
उसका सम्मान नहीं भी कीजिए तो भी वो घर से आपके निकल जाता है। और ये भी तरीका है, राजनीति में इस तरह के तरीके अपनाए जाते हैं। हालांकि अब तो राजनीति में बहुत सारी बातें होती हैं जो आरोप प्रत्यारोप के दौर चलते हैं, आमने सामने होता है। लेकिन उपेंद्र कुशवाहा के सफ़र को देखें तो एक बार फिर से नीतीश कुमार का शिफ्ट करना उपेंद्र कुशवाहा की तरफ और उन्हें बुलाहटा देना, इस बात को बताता है कि उपेंद्र कुशवाहा, जो लगातार हमारे संपादक नमन मिश्रा जी कहते हैं कि उपेंद्र कुशवाहा ऐसे मतलब राजनीतिक जीव हैं जो बार बार उन्हें ख़त्म करने का प्रयास होता है, ख़त्म होते हैं, खड़े हो जाते हैं।
फिर वो खड़े हो जाते हैं।
वो एक पक्षी नहीं है फिनिक्स, उसी के तरह उनको बार बार उपमा देते हैं। और ऐसा हमने देखा भी है पिछले पाँच छः सालों में जो उनका राजनीतिक इतिहास रहा है, अगर उस पर नजर रखें, पार्टी के इतिहास, हम आरएलएसपी के इतिहास की बात कर रहे हैं, तो उसमें उपेंद्र कुशवाहा ने कई ऐसे मोड़ देखे हैं जहां ये कहा जाता है कि पार्टी समाप्त हो जाएगी। और आज हम ये जो चर्चा कर रहे हैं, आज उसी बात को कर रहे हैं कि आज स्थापना दिवस मना रहे हैं, क्या कल उनकी पार्टी, जो खबरें आ रही हैं कि विलीन हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी, ये अंतिम अंतिम उनका स्थापना दिवस होगा, ये सब बातें भी बहुत ज़्यादा मैटर कर रही हैं, क्योंकि चर्चा ये चल रही है कि नीतीश कुमार के साथ पुनः वो विलीन हो जाएंगे, विलय हो जाएंगे जदयू में, और आरएलएसपी नाम की जो पार्टी थी उसका अस्तित्व समाप्त हो जाएगा। इससे पहले भी अस्तित्व समाप्त करने का प्रयास हुआ था। उन्हीं के सांसद अरुण कुमार ने अपनी एक आरएलएसपी बना ली थी। उसके बाद कई लोग सामने आए, नागमणि उनके साथ थे, और भी बहुत सारे नाम हैं, प्रदीप मिश्रा उनके साथ थे, बहुत सारे आरोप प्रत्यारोप लगाए। लेकिन उपेंद्र कुशवाहा उपेंद्र कुशवाहा उपेंद्र कुशवाहा अपने आप को खड़ा रखे। आज स्थापना दिवस के दिन उनके पुराने इतिहास को एक बार फिर से अगर रिवाइवल के दौर में जाए तो निश्चित रूप से आपके पास कुछ आंकड़े हम देख रहे हैं।
जी बाबा, कहा जाता है कि उन्नीस सौ पचासी से उन्होंने अपनी राजनीतिक करियर की शुरुआत की थी और उन्नीस सौ चौरानवे से 2002 तक सर समता पार्टी के महासचिव के पद पर रहे।
बड़ी भरोसा था उनको नीतीश कुमार को। नीतीश कुमार ने उन्हें पार्टी का महासचिव तो बनाया ही था, इसके साथ साथ आपको बता दें कि नेता प्रतिपक्ष भी बनाया था और राज्यसभा तक भेजा था उन्हें, ये भी बात है। और यही विशेषताएं थी कि जब 2013 में उन्होंने अपनी पार्टी बनाई तो आप समझ सकते हैं कि 2014 में पुनः उन्हें कैसे, जब पूरे परवान पर नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी था, जब नीतीश कुमार छोड़ करके आए थे तो नीतीश कुमार के प्रबल विरोधी के रूप में उनकी एंट्री हुई थी। और इस एंट्री ने कहीं ना कहीं यह साबित कर दिया था कि अगर नीतीश नीतीश का कोई विकल्प है तो कौन है?
तो उपेंद्र कुशवाहा ही हैं।
उपेंद्र कुशवाहा है। और उन्होंने उसको प्रमाणित भी किया। जहां नीतीश कुमार दो ही पर अटक गए और यहाँ इन्होंने तीन सीटें प्राप्त की, तो ये तो बड़ा फैक्टर था।
तीन सीटें जीते थे। जी
और जब वापस होते हैं नीतीश कुमार एनडीए की तरफ, तो फिर से निकल जाते हैं बाहर और हराने का वादा करते हैं।
जी नीतीश कुमार
वो तो अलग बात है कि हरा नहीं पाए या जो कुछ भी बातें हुई, लेकिन इतना तो तय है कि उपेंद्र कुशवाहा इतने मजबूत जरूर थे कि एक बार फिर से इतना सब कुछ होने के बाद अब चिराग पासवान और बीजेपी को हड़काने के लिए उनको अपने पास बुलाने के लिए मजबूर हैं नीतीश कुमार, और उसकी कई तरह की बातें चल रही हैं। इसके अलावे आंकड़े बहुत कुछ बता रहे हैं। आंकड़े बता रहे हैं कि पहली बार उनको इसी तरह का आप मुकेश सहनी का भी करियर देख सकते हैं। मुकेश सहनी भी एक साल में पहले पार्टी बनाए, उन्होंने शुरुआत की थी बीजेपी के समर्थन से, उसके बाद वो महागठबंधन में आए लोकसभा चुनाव में, अच्छी खासी उनके सीटें भी मिल गई थी। विधानसभा चुनाव में उन्होंने बीच में कैसे किस तरह से ब्लास्ट किया, ये सारी चीज़ें हैं बिल्कुल उससे। हालांकि वो तो एक्सपोज हो जाते हैं समय समय पर, वीआईपी के जो सुप्रीमो हैं।
लेकिन उपेंद्र कुशवाहा जी बहुत इंटेलेक्चुअल माने जाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल उपेंद्र कुशवाहा अपने भाव को प्रकट नहीं होने देते हैं।
बाबा एक सवाल और है, एक तरफ देखा जाता है कि जो नेता होते हैं वो सत्ता के लिए कुछ भी करते हैं, लेकिन उपेंद्र कुशवाहा का उदाहरण दें तो जब वो कैबिनेट, उस वक्त वो कैबिनेट मंत्री थे, जब वहाँ से चले जाते हैं, जब दो हज़ार तेरह में, तेरह में जब वो जेडीयू छोड़कर बाहर आते हैं, उस वक्त वो राज्यसभा सांसद रहते हैं। तो ये चीज़ें दिखती है कि उपेंद्र कुशवाहा त्याग करने में बहुत आगे हैं कि सत्ता हाथ में रहते हुए उसे छोड़कर बाहर चले जाते हैं, अगर उनका विचारधारा, उनका मन नहीं लगता है तो।
अगर आप बिल्कुल सही कर रहे हैं हिमांशु कि कुछ ऐसे नेता हैं जो माइलस्टोन अपने लिए बना देते हैं, अपने लिए उदाहरण वो खुद अब उदाहरण बन जाते हैं।
वर्तमान में इतना आसान नहीं है ये करना।
बिल्कुल आप देखिए ना कि जब वो मंत्री थे तो उन्होंने त्याग करके महागठबंधन का साथ स्वीकार किया। जब महागठबंधन को ये लग रहा था कि इस बार की सत्ता से नीतीश कुमार को बेदखल कर देंगे, तब उन्होंने महागठबंधन छोड़ दिया। इसके अलावे आज भी आप देख लीजिए कि नीतीश कुमार की तरफ से बुलाहटा आ रहा है, जाते हैं बात करते हैं भाई भाई, लेकिन विलय और गठबंधन ये दोनों में वो एक व्यापक पैमाना खोज रहे हैं। वो ये नहीं खोज रहे हैं कि जीतन राम मांझी की तरह वो नीतीश के कुनबे का हिस्सा बनकर रह जाएं या फिर वीआईपी की तरह बीजेपी के कुनबे का हिस्सा। वो उनका कहना है कि वो एनडीए का हिस्सा हो और ये उनको बड़ा नेता बनाता है। कई उदाहरण ऐसे हैं जो बड़ा नेता बनाता है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
आ, तो ये आज का हमारा था कि आज रालोसपा का जो है स्थापना दिवस है, नौवां स्थापना दिवस है, और इसको लेकर रालोसपा यानी उपेंद्र कुशवाहा का जो अदावत रहा था नीतीश कुमार से, हालांकि फिर भी किस तरीके से दोनों साथ हैं, बार बार जो है ये बातें भी चल रही हैं कि जेडीयू में रालोसपा का कहीं ना कहीं विलय हो सकता है। हालांकि क्या होगा, आज जो है उपेंद्र कुशवाहा स्थापना दिवस के मौके पर अपनी चुप्पी तोड़ेंगे, फिर देखते हैं कि वो क्या कहते हैं, क्या वाकई में रालोसपा का जेडीयू में विलय हो रहा है, क्योंकि उपेंद्र कुशवाहा का बयान अब तक नहीं आया है, माधव आनंद का बयान जरूर आया है, तो ये आने वाले वक्त में पता चलेगा। आप देखते रहे Bharat Live, हम आपको पल पल की खबरों से लगातार अपडेट करते रहेंगे।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।